हेलो भाइयों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे रॉयल्स और स्मैशर्स के बीच में होने वाले आज के दिन के पौंडीचेरी टी टेन मैच के बारे में। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग को पूरी जानकारी देने की कोशिश करूंगा, बस आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखना। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं सीधा मैच के बारे में, ठीक है। चैनल पर नए हो तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम को ज्वाइन नहीं किया हो तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना, ठीक। डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम का लिंक है दोस्तों, ठीक है। बात करते हैं चलिए दोस्तों फटाफट से मैच के बारे में। तो ROY और SMA के बीच में मैच खेला जाएगा और मैच स्टार्ट होगा दोस्तों साढ़े नौ बजे। वेदर की बात करें तो यहाँ पर रेन के चांस बिल्कुल भी नहीं है। वेन्यू रहेगा दोस्तों आपका सीएपी ग्राउंड पुदुचेरी का। और पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस सरफेस आपको ओवरऑल देखने को मिलेगा, ठीक है। वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो टोटल यहाँ पे उनतालीस मैच खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट ने अट्ठारह मैच, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने उन्नीस मैच विन किया है और दो मैच जो था यहाँ पे नो रिजल्ट पे रहा है, ठीक है। एवरेज स्कोर की बात करें तो अस्सी से एक सौ दस के बीच में आपको एवरेज स्कोर देखने को मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों अब आगे बात कर लेते हैं टीम रॉयल्स के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों टीम रॉयल्स से लास्ट मैच में ओपन किए थे सुनील कुमार जी और अभिषेक सिंह ने, ठीक है। सुनील कुमार जी जिन्होंने दो ओवर की बॉलिंग भी कराई थी, इंपॉर्टेंट प्लेयर बन जाते हैं दोस्तों इस सिचुएशन में, क्योंकि बॉलिंग कराएंगे और साथ ही बैटिंग से तेरह रन किए थे। तो रिकॉर्ड तो है नहीं, बाकी प्लेयर ठीक ठाक लगे मुझे। तो बिल्कुल सुनील कुमार जी अगर इस मैच में खेलते हैं और मेंशन होते हैं ओपन में तो बिल्कुल आप अपनी टीम में लेकर के चलना, ठीक है। अभिषेक सिंह है, ये भी डिसेंट प्लेयर है और स्टार्टिंग के कुछ मैचेस में अच्छा किया, यहाँ पे इक्कीस पैंतीस पैंतीस। उसके बाद दोस्तों उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं आया है। लेना चाहो तो ले सकते हो, वरना ड्रॉप करना का रिस्क भी ले सकते हो, ठीक है। जे मनिकानंदन ये एक डिसेंट प्लेयर है, इसको पिक करना चाहो तो बिल्कुल पिक करके चल सकते हो, आपको कुछ ना कुछ पॉइंट ज़रूर देगा, ठीक है। यहाँ पे तेईस किया, यहाँ पे पंद्रह, यहाँ पे चौदह, यहाँ पे दस, यहाँ पे उनचास not out. तो प्लेयर ठीक है, बड़ा प्लेयर है दोस्तों, लेकिन इसके साथ खेलने वाले प्लेयर उतने अच्छे अच्छे नहीं मिलते, तो इसको थोड़ा सा सपोर्ट नहीं मिलता बैटिंग से, ठीक है। इसीलिए थोड़ा सा ये आउट ऑफ परफॉर्मेंस भी चल रहा है। उसके बाद दोस्तों आएंगे जयप्रकाश एस, प्लेयर ठीक ठाक है दोस्तों, उतना अच्छा खासा बैटिंग नहीं चल रहा है, लेकिन इक्यावन और छब्बीस की इनिंग थी, काफ़ी बढ़िया इसने बैटिंग किया हुआ है, बिल्कुल लेना चाहो तो लेकर के चल सकते हो, ठीक है। उसके बाद आएंगे दोस्तों Abhishek Y. Abhishek Y last match में दोस्तों अट्ठारह not out किया था, उससे पहले जीरो। उतना अच्छा प्लेयर नहीं है, लेकिन विकेट कीपिंग में कोई नहीं रहेगा तो आप इसको लेने का रिस्क ले सकते हो, ठीक है। एन जनार्दन है, ड्रॉप करके चल सकते हो, अभी तक उतना अच्छा खासा इनिंग खेला नहीं है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद दोस्तों कालीडोस आर है, लास्ट मैच से दोस्तों बॉलिंग करा रहा है, खेल रहा है ये, और प्लेयर ठीक ठाक है, बिल्कुल लेना चाहो तो ले सकते हो, बॉलिंग से पॉइंट दे सकते हैं आपको। सबरी शक्ति वेल हैं जो दो ओवर की बॉलिंग हर मैच में कराएगा। इस टीम का विकेट टेकर बॉलर है तो बिल्कुल आप टीम में लेकर के चलो इसको। यहाँ पे दो विकेट देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, ठीक है। तो विकेट्स इसको मिल रहे हैं, बिल्कुल आप टीम में लेकर के चलना। प्रवीण कुमार पी हैं दोस्तों, उतना अच्छा खासा प्लेयर नहीं है, ड्रॉप करके चल सकते हो। और यहाँ पे पनीर मुर्गन है, ये एक ऐसा प्लेयर है जब भी विकेट लेता है तीन विकेट दो विकेट ही लेता है, वरना फिर विकेट ले जाता है। तो उस सिचुएशन में आप उसको ड्रॉप करने का भी रिस्क ले सकते हो, ठीक है। एम राजा शेखर हैं दोस्तों, इनकी टीम का बेहतरीन प्लेयर है ये, बिल्कुल आप इसको ट्राई करके चलना। लास्ट मैच में हालांकि विकेट लेस गया हो, लेकिन हर मैच में विकेट लेस नहीं जाता। यहाँ पे दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट देख सकते हो, काफ़ी गुच्छे में विकेट लिया था इसने, तो बिल्कुल एम राजा शेखर आपकी टीम में होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों इम्पैक्ट प्लेयर के रूप में एस कार्ती घिसे घिसन आए थे और ये उतना अच्छा खासा प्लेयर नहीं है, ड्रॉप करना चाहो तो कर सकते हो, खेलेगा भी तो, ठीक है। और अभी के लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर की यहाँ से बात करें दोस्तों तो सुनील कुमार को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। जे मनिकानंदन को, जयप्रकाश को करना चाहो तो बिल्कुल कर सकते हो दोस्तों। नीचे से सब कालीडोस आर, सबरी शक्तिवेल और दोस्तों यहाँ से एम राजा शेखर इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ट्राइबल रहेंगे। बाकी दोस्तों बेंच के प्लेयर्स में, बेंच में काफ़ी अच्छे अच्छे प्लेयर हैं, इनमें से कोई भी खेलेगा तो मैं आपको टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा दोस्तों। बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्लेयर यहाँ टेली बेंच में भी हैं, ठीक है। स्टार्टिंग के ओवर में दोस्तों आपको सबरी शक्तिवेल और कालीडोस आर बॉलिंग करते दिखेंगे। डेथ के ओवर्स में एम राजा शेखर और पनी मुर्गन बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं टीम स्मैशर्स के प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो दोस्तों इस टीम से लास्ट मैच में ओपन किए थे हरेंद्र बालाजी और शिव मुर्गन एम, ठीक है। हरेंद्र बालाजी उतना अच्छा खासा प्लेयर नहीं है ना, अभी तक उतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस आया, ड्रॉप करके चलिएगा। शिव मुर्गन एम इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा दोस्तों, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए। विकेट कीपिंग के साथ साथ आपको ओपनिंग करते दिखेगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों पुरानी समय पी है, ड्रॉप करके चलिए, इनको भी उतना अच्छा खासा बैटिंग नहीं है इनका। उसके बाद दोस्तों आएंगे शिव कुमार एस, जो कि दो ओवर की बॉलिंग कराएगा, साथ ही बैटिंग से अच्छा खासा कंट्रीब्यूशन करता है ये दोस्तों। विकेट लेस बहुत कम जाता है, यहाँ पे दो, यहाँ पे एक, यहाँ यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, तो प्लेयर ठीक है, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए शिव कुमार एस, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आएंगे ऋषि राउत हैं, दो ओवर की बॉलिंग कराएगा, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर इनकी टीम का, बिल्कुल आपकी टीम में होना चाहिए। यहाँ पे एक, यहाँ एक विकेट, यहाँ पे एक विकेट, तो यहाँ पे दोस्तों विकेट इसको काफ़ी अच्छे मिले हैं, देख सकते हो, ठीक है। अरुणावचलम एम है, ये भी दो ओवर की बॉलिंग कराता हुआ दिखेगा, प्लेयर ठीक ठाक है इनकी टीम का, बिल्कुल आप अपनी टीम में लेकर के चल सकते हो। प्रशांत एम को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो दोस्तों। उसके बाद आएंगे गणेशन एस, जो कि दो ओवर की बॉलिंग करा रहा है हर मैच में, और दोस्तों इसको विकेट भी अच्छा खासा मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे एक, यहाँ पे एक, हर मैच में इसको विकेट मिला है, तो गणेशन एस को लेना चाहो तो लेकर के चल सकते हो। और उसके बाद जाना किरामन मैन है दोस्तों, ड्रॉप करके चलिएगा। उसके बाद आर मथन है, इनको भी ड्रॉप करके चल सकते हो। हर्षित ऐसा ड्रॉप करके चल सकते हो। इनकी टीम से दोस्तों इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूं तो यहाँ से शिव मुरुगन एम इम्पोर्टेंट है, ठीक है, शिव मुरुगन शिवा कुमार एस इम्पोर्टेंट है। नीचे से दोस्तों ऋषि राउत और अरुणाचलम वी इम्पोर्टेंट है और गणेशन इम्पोर्टेंट है, ठीक है। बाकी दोस्तों आप ग्रैंड लीग की टीम में चाहो तो प्रशांत एम को भी ट्राई कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बेंच के प्लेयर्स देख सकते हो दोस्तों, कोई भी खेलेगा तो मैं अपडेट कर दूंगा। पी सुनील कुमार इंपॉर्टेंट प्लेयर खेलता है तो पंकज यादव, तो उन सब के रिकॉर्ड मैं आपको बता दूंगा। स्टार्टिंग के ओवर में Ganesan S, Shiv Kumar S, death overs में ऋषि राउत, शिव कुमार एस बॉलिंग करते दिखेंगे। तो दोस्तों ये तो हो गया प्लेयर के स्टेट्स के बारे में, बात करते हैं डेमो टीम की। तो दोस्तों यहाँ विकेट कीपिंग सेक्शन से शिवा शिवा मुरुगन एम इम्पोर्टेंट है तो डायरेक्ट इनको पिक करना है, ठीक है। आ, बाकी नीचे के प्लेयर दोनों प्लेयर प्लानी समय जना किमरमन उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और यहाँ पे दोस्तों एक प्लेयर है अभिनय वाई, जो कि थोड़ा विकेट कीपिंग नीचे है, नीचे आता है बैटिंग करने के लिए, विकेट कीपिंग कराएगा लेकिन। तो दोस्तों अभी के लिए मैं वेट किया हूँ। यहाँ से इम्पोर्टेंट है आपके लिए बैटिंग सेक्शन से जी एस, ठीक है, गोविंदन, गोविंदन काफ़ी, गणेशन सॉरी गणेशन इंपॉर्टेंट है। और यहाँ से दोस्तों आपके लिए अभिषेक सिंह को लेना चाहो तो ले सकते हो, बाकी अभी वेट किया हूँ, ठीक है। जी सुनील कुमार जैसे अच्छा प्लेयर है दोस्तों, जो कि बॉलिंग भी करा था लास्ट मैच में, पाँच परसेंट सिलेक्शन है, ले सकते हो। जे मनिकानंदन को मैं अपनी टीम में अभी के लिए लिया हूँ। और अंडर सेक्शन में आ जाते हैं दोस्तों, तो यहाँ से अरुणाचलम, ऋषि राउत, शिवा कुमार एस और यहाँ से जनार्दन इंपॉर्टेंट है। तो ये चार प्लेयर मैं यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन से ले रहा हूँ, बाकी प्लेयर उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है दोस्तों, ठीक है। पी हज़ार अगर खेलता है तो इंपॉर्टेंट रहेगा, ले सकते हो आप। आ जाते हैं बॉलिंग सेक्शन में, तो शक्ति वेल इंपॉर्टेंट है यहाँ से, P Murugan, M Rajasekhar important है दोस्तों। और एक प्लेयर यहाँ से लेना चाहो तो आप यहाँ से ले सकते हो किलोडोस को या फिर पी कुमार पी कुमार पी को तो ड्रॉप करके चलना। बैटिंग सेक्शन से ले लेना दोस्तों यहाँ से प्रशांत एम को। तो दोस्तों ये मेरी डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे मैं प्रोवाइड कर दूंगा। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की बात करें तो शिवा कुमार एस इंपॉर्टेंट है, ऋषि राउत और यहाँ से दोस्तों एम राजाशेखर को भी कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हो, शिवा मुरुगन को भी। बाकी फाइनल कैप्टन वाइस कैप्टन मैं बता दूंगा टेलीग्राम पे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.